वीडियो के नीचे दाहिने तरफ सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और उसके दाहिने तरफ घंटी को दबा करके ऑल में क्लिक कर दीजिए। इससे इस चैनल में जो भी वीडियो डाले जाएंगे वो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिलेंगे।
वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टेन के एक्सरसाइज फोर के क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से बनाने वाले हैं। तो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक बनाया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखें। If the length, breadth and height of one packet of one gross match box are 2.8 decimeter, और यहाँ पे एक छूट गया है, यहाँ पे होगा 1.5 डेसीमीटर, इसको आप करेक्शन कर लीजिएगा, एंड 0.9 डेसीमीटर रिस्पेक्टिवली। मतलब एक, एक ग्रॉस मैच बॉक्स यानी माचिस का बॉक्स या दिया सिलाई का एक बॉक्स है, उसका एक ग्रॉस है, ठीक है। ग्रॉस क्या आगे लिखा हुआ भी है। तो एक ग्रॉस मैच बॉक्स का लंबाई यानी लेंथ वो है 2.8 डेसीमीटर, चौड़ाई ब्रेथ 1.5 डेसीमीटर है और हाइट 0.9 डेसीमीटर है। एक ग्रॉस का मतलब होता है 12 दर्जन, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ वन ग्रॉस इक्वल टू 12 डजन। आगे क्या है, then let us calculate the volume of one match box. तो हमें एक माचिस के बॉक्स या दिलाई, दिया सिलाई के बॉक्स का हमें वॉल्यूम या आयतन पता करना है, ठीक है। एक ग्रॉस बॉक्स का टोटल दिया हुआ है लंबाई, चौड़ाई और, अ, ऊंचाई, और हमें सिर्फ एक माचिस का जो बॉक्स होता है जो छोटा सा होता है उसका हमें वॉल्यूम या आयतन पता करना है। आगे है, but if the length and breadth of one match box be 5 centimetre and 3.5 centimetre, लेकिन अगर, अ, उसी एक माचिस के बॉक्स या दिया सिलाई के बॉक्स का अगर, अ, लंबाई 5 सेंटीमीटर और चौड़ाई अगर 3.5 सेंटीमीटर होता, देन लेट अस कैलकुलेट, यहाँ पे एंड काट दीजिएगा, calculate the height of it. तो फिर उस एज एक माचिस के बॉक्स का हमें हाइट पता करना है। तो ये बाद में हम करेंगे, पहले तो हम यहाँ से पहले एक माचिस के बॉक्स या दिया सिलाई के बॉक्स का हम वॉल्यूम या आयतन पता करेंगे। तो सबसे पहले देखिए लंबाई दिया हुआ था एक ग्रोस माचिस के बॉक्स का 2.8 डेसीमीटर, चौड़ाई था 1.5 डेसीमीटर और हाइट था 0.9 डेसीमीटर। ये सभी डेसीमीटर मेरे पॉइंट में है, तो हम सबसे पहले पॉइंट को हटा लेंगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा। सबको हम सेंटीमीटर बना लेंगे, ठीक है। एक डेसीमीटर बराबर होता है 10 सेंटीमीटर, तो डेसीमीटर को सेंटीमीटर बनाना है तो 10 से इंटू करना पड़ेगा, ज़रब या गुण करना पड़ेगा, तो हम इंटू कर लेंगे। 2.8 को जब हम 10 से इंटू करेंगे तो ये सेंटीमीटर बन जाएगा, ठीक है? और ये कितना हो जाएगा देखिए, ये पॉइंट अगर हटेगा तो नीचे में कितना होगा? पॉइंट के दाहिने तरफ़ एक ही नंबर है सिर्फ़ तो नीचे दस होगा। ये दस दस कट जाएगा तिरछा में तो ये हो जाएगा, अब ये अट्ठाईस हो गया, ठीक है? तो ये अट्ठाईस सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर यहाँ भी लिख लेंगे। तो बिल्कुल इजी है 2.8 डेसीमीटर है तो बस ये पॉइंट हट जाएगा, कितना हो जाएगा? 28 सेंटीमीटर। उसी तरह यहाँ से भी हम डायरेक्ट लिख सकते हैं 1.5 डेसीमीटर है तो अगर हम ये चीज़ ना करें तो डायरेक्ट हम कितना लिख सकते हैं सेंटीमीटर में, इस पॉइंट को बस हटा देंगे, ठीक है? तो ये 15 सेंटीमीटर हो जाएगा। और यहाँ पे 0.9 डेसीमीटर है तो इस पॉइंट को हटाएँगे तो 0.9 यानी 0 नाइन होगा तो ये हो जाएगा 9 सेंटीमीटर, ठीक है? हम सेंटीमीटर बस आसान करने के लिए किए है, अगर आप चाहे तो डेसीमीटर को रख कर भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है? लेंथ ब्रेथ हाइट हो गया। इसके बाद हम एक ग्रोस जो माचिस का बॉक्स है उसका लेंथ ब्रेथ हाइट है उसका हम वॉल्यूम निकालेंगे कि टोटल कितना वॉल्यूम है, आयतन है, ठीक है? इसलिए volume of one packet of one gross match box equal to कितना हो जाएगा? लंबाई जरब चौड़ाई जरब ऊंचाई, तो लंबाई चौड़ाई इन तीनों को इंटू कर देंगे हम डायरेक्ट। अगर हम लिखेंगे तो लंबाई है अट्ठाईस इंटू चौड़ाई है पंद्रह और ऊंचाई है नाइन, इतना क्यूबिक सेंटीमीटर, ये सभी सेंटीमीटर है तो क्यूबिक सेंटीमीटर या घन सेंटीमीटर, ठीक है। इसको फ़िलहाल अभी हम इंटू नहीं कर रहे हैं, इसी तरह छोड़ दे रहे हैं, काटने में कैंसिल करने में हमारे लिए इजी होगा, ठीक है। ये एक ग्रॉस माचिस या दिया के जो बॉक्स है, एक ग्रॉस जो बॉक्स है उसका टोटल ये वॉल्यूम हो गया। अब एक ग्रॉस कितना होता है, कितना माचिस का पीस होता है, ये देखिए माचिस बॉक्स का पीस, तो वन ग्रोस इक्वल टू होता है जो दिया हुआ है, वन ग्रोस मतलब होता है एक दर्जन, वन डजन, एक दर्जन, ठीक है। तो एक दर्जन, sorry one gross equal to होता है बारह दर्जन, ठीक है। और एक दर्जन में बारह माचिस का पीस होता है, तो ये बारह दर्जन है, यानी बारह इंटू बारह इतना माचिस का पीस होगा, यानी बॉक्स जो छोटा बॉक्स होता है मैच बॉक्स या दिया सिलाई का बॉक्स होगा, इतना मैच बॉक्सेस, ठीक है। तो बारह इंटू बारह, इसको भी चाहे तो हम इसी तरह छोड़ दे सकते हैं, ज़रब करेंगे तो एक सौ चवालीस होगा, इंटू करेंगे तो, तो मतलब ये हो गया कि बारह इंटू बारह, ठीक है, इतना माचिस के बॉक्स का टोटल वॉल्यूम या आयतन इतना है, ठीक है? ये असल में 144 है। तो 144 माचिस के बॉक्स का टोटल वॉल्यूम आयतन इतना है तो फिर एक बॉक्स का वॉल्यूम कितना होगा या आयतन कितना होगा? तो सिंपल है बारह इंटू बारह बॉक्स का अगर इतना है तो एक बॉक्स का कितना होगा? इसको हम बारह इंटू बारह से डिवाइड कर देंगे। टोटल कितना बॉक्स है उससे डिवाइड करेंगे तो एक बॉक्स का हमें वॉल्यूम पता चल जाएगा, ठीक है? इसलिए volume of one match box, एक माचिस के बॉक्स या एक दिया सिलाई के बॉक्स का वॉल्यूम। टोटल वॉल्यूम को हम डिवाइड किससे कर देंगे? टोटल वॉल्यूम है अट्ठाईस इंटू पंद्रह इंटू नौ, ये टोटल वॉल्यूम, इसको डिवाइड करेंगे। टोटल एक ग्रोस में कितना पीस माचिस का बॉक्स है, तो बारह इंटू बारह पीस है, ठीक है? तो ये जो भी कट के आएगा, देखिए कितना हो रहा है। अगर हम तीन से काटे तो तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, ठीक है? उसके बाद फिर यहाँ तीन से बारह कटेगा, तीन चौके बारह, चार से अट्ठाईस कट जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है? तो ये कितना हो जा रहा है? अब चार सात नहीं कटेगा, चार पंद्रह नहीं कटेगा, ऊपर में पंद्रह इंटू सात जरब करेंगे, इंटू करेंगे कितना होगा? पंद्रह इंटू सात करेंगे हो जाएगा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बटा नीचे में हो जाएगा चार, इतना क्यूबिक सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर। अब इसको आप डिवाइड करके देखिए कितना होगा। इसको डिवाइड करेंगे तो 105 को हम चार से डिवाइड करेंगे तो चार दूना आठ होगा, बचा दो, पाँच उतरेगा पच्चीस, चार छक चौबीस, एक बचा, चार से एक नहीं जाएगा, पॉइंट देंगे ज़ीरो, चार दूना आठ, दो बचा, पॉइंट दिया हुआ ही इसलिए एक और ज़ीरो लेंगे, बीस हो गया, चार पचे बीस, ठीक है। तो ये छब्बीस पॉइंट पच्चीस टू फाइव यानी twenty six point two five cubic centimetre, ये एक माचिस के बॉक्स या एक दिया सिलाई के बॉक्स का टोटल वॉल्यूम या आयतन। इसके बाद क्वेश्चन के दूसरे पार्ट में हमसे ये पूछा गया कि अगर एक माचिस के बॉक्स का लंबाई पाँच सेंटीमीटर होता और चौड़ाई 3.5 सेंटीमीटर होता तो उसका हाइट यानी ऊंचाई कितना होता। तो देखिए ऊंचाई को हम एक्स मान लेंगे, ठीक है। तो लंबाई दिया हुआ है, चौड़ाई दिया हुआ और ऊंचाई हम एक्स मान लेंगे, तो उन तीनों को इंटू करेंगे तो टोटल एक माचिस के बॉक्स का वॉल्यूम होगा, आयतन होगा। और वही यहाँ पे हम निकाल चुके हैं कितना है, वॉल्यूम एक सौ पाँच बटा चार है या फिर छब्बीस पॉइंट टू फाइव है, ठीक है। तो वो जो भी वॉल्यूम निकलेगा वो एक सौ पाँच बटा चार के बराबर हो जाएगा, वहाँ से हम एक्स का वैल्यू पता कर लेंगे।
तो देखिए हम यहाँ पे हाइट मान लेते हैं, let height of the match box यानी माचिस के बॉक्स या दिया सिलाई के बॉक्स का हाइट एक सेंटीमीटर है और लंबाई दिया हुआ पाँच सेंटीमीटर, चौड़ाई दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसका वॉल्यूम लिख लें, इसलिए वॉल्यूम कितना हो जाएगा, लंबाई यानी पाँच सेंटीमीटर इंटू चौड़ाई three point five centimetre into height कितना होगा एक सेंटीमीटर। ये टोटल तीनों इंटू हो गया इतना क्यूबिक सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और यही जो वॉल्यूम है, यही वॉल्यूम जो है एक सौ पाँच बटा चार जो एक माचिस के बॉक्स का वॉल्यूम है उसके साथ इक्वल होगा, इसलिए हम लिख सकते हैं बाय द प्रॉब्लम या अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न अनुसार या सवाल के मुताबिक वो दोनों इक्वल हो जाएगा। तो ये वॉल्यूम यानी five into three point five into x, ये भी टोटल वॉल्यूम है एक माचिस के बॉक्स का, और एक सौ पाँच बटा चार ये भी टोटल वॉल्यूम है एक माचिस के बॉक्स का, ये दोनों इक्वल हो जाएगा। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लें और एक्स कैसे निकलेगा, यहाँ पे अगर हम ये दोनों को यहाँ इंटू है तो ये दाहिने तरफ जाएगा तो नीचे आ जाएगा एक सौ पाँच के नीचे, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा एक सौ पाँच बटा नीचे में चार होगा और इसके साथ इंटू हो जाएगा ये दोनों five into three point five, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कितना वैल्यू आएगा, पाँच से अगर हम इसको काटेंगे कितना होगा, पाँच दूना दस, पाँच एक पाँच, इक्कीस हो गया, ठीक है। अगर थ्री पॉइंट फाइव का यहाँ पे अगर हम पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर में हो जाएगा दस, जैसे ऊपर में से हटाते हैं पॉइंट तो नीचे दस लिखते हैं, नीचे से अगर हम पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर में लिखेंगे दस, ठीक है, क्योंकि इसके दाहिने तरफ एक नंबर है। तो अब ये बन गया पैंतीस, ये हो गया दस, ये भी हम काटेंगे, पाँच के पाड़ा से पाँच दूना दस, पाँच सत्ते पैंतीस, और सात से इक्कीस कट जाएगा, सात तिया इक्कीस, ठीक है। अब ये ऊपर में तीन इंटू दो और नीचे में चार, दो और चार भी कट जाएगा, दो दूना चार, और एक्स इक्वल टू कितना आ गया, ऊपर में तीन बचा बटा नीचे में दो बचा, तीन बटा दो सेंटीमीटर। इसको आप डिवाइड कर लेंगे, यानी ये तीन को दो हिस्सा करेंगे तो ये डिवाइड करके आप देख लीजिएगा वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, डेढ़ सेंटीमीटर होगा, है ना। यही होगा एक्स का answer. Question number seventeen, half of a cuboidal water tank with length of 2.1 meter and breadth of 1.5 meter is filled with water. यानी एक क्यूबॉइडल वाटर टैंक है, पानी का एक टंकी जो क्यूबॉइडल शेप का है, आयताकार घन जैसा एक हौज है जिसका लंबाई 2.1 मीटर है और चौड़ाई 1.5 मीटर है। इसको पानी से, ये पानी से आधा भरा हुआ है, ठीक है।
इसके बाद if 630 litre water is poured more into the tank, अगर उसी टंकी में, हौज में और भी 630 लीटर पानी एक्स्ट्रा डाल दिया जाए more, then let us calculate and write the depth that will be increased by. तो जो टैंक है या टंकी या हौज है उसमें जब हम एक्स्ट्रा पानी डालेंगे तो पानी का जो लेयर है वो ऊपर बढ़ेगा, जो पानी का हाइट है वो बढ़ेगा, है ना, क्योंकि पानी डालेंगे तो, तो वो कितना हाइट तक बढ़ेगा ये हमें पता करना है, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो टंकी है पानी का उसमें पहले ही से आधा टंकी तक पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो हम आधा टंकी जो पानी भरा हुआ है उसको हम छोड़ दें फ़िलहाल, हम उसके बाद से ही हिसाब करें। आधा टंकी के बाद ही तो हम 630 लीटर पानी उसमें डाल रहे हैं, तो अब जो हाइट उसमें बढ़ रहा है पानी का, हम उस हाइट को या गहराई को मान ले, डेप्थ को, उस गहराई को हम एक्स डेसीमीटर मान लेंगे, ठीक है, क्योंकि वो टोटल पानी की वजह से ही हाइट बढ़ रहा है। तो हम मान लेंगे लेट डेप्थ इंक्रीज्ड, यानी कितना डेप्थ यानी गहराई या हाइट जो है ऊंचाई वो एक्स डेसीमीटर उसमें बढ़ता है। डेसीमीटर हम क्यों माने हैं? क्योंकि हमारा जो टोटल पानी जो उसमें हम डाले हैं वो लीटर में है, और मैंने आपको एक बताया हुआ था नोट में कि एक क्यूबिक डेसीमीटर बराबर एक लीटर होता है। एक क्यूबिक डेसीमीटर या घन डेसीमीटर बराबर होता है एक लीटर, ठीक है। तो लीटर में दिया हुआ इसलिए हम सभी को डेसीमीटर में चेंज कर लेंगे, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई को। तो गहराई को हम एक्स डेसीमीटर या ऊंचाई को एक्स डेसीमीटर मान लेंगे। लंबाई दिया हुआ था हौज का या टंकी का 2.1 मीटर, इसको भी हम डेसीमीटर बना लेंगे। तो मीटर को डेसीमीटर बनाने के लिए 10 से इंटू करना पड़ता है, तो 2.1 को हम 10 से इंटू करेंगे, कितना होगा ये, ये पॉइंट हटेगा तो नीचे हो जाएगा 10, क्योंकि दाहिने तरफ एक नंबर है। ये 10 10 कटेगा तो ये हो जाएगा 21 डेसीमीटर, ठीक है। मतलब मीटर से डेसीमीटर बनाना है तो बस इस बीच के पॉइंट को हटा दें, 2.1 की जगह में ये 21 डेसीमीटर हो जाएगा। इसी तरह से 1.5 मीटर है तो डेसीमीटर ये कितना हो जाएगा, बस ये पॉइंट हट जाएगा तो ये हो जाएगा 15 डेसीमीटर, ठीक है। तो जो टोटल पानी का जो हाइट है वो एक्स है, लंबाई वो 21 डेसीमीटर है और चौड़ाई 15 डेसीमीटर, ये एक्स डेसीमीटर। तो हम टोटल पानी का वॉल्यूम जो होगा यानी जितना पानी वही 630 लीटर के बराबर होगा, बिल्कुल दोनों सेम होगा, क्योंकि जितना पानी 630 लीटर डाला गया उसकी वजह से ही तो टोटल पानी का हाइट बढ़ रहा है, यानी टंकी में जो टोटल पानी का जो वॉल्यूम होगा वो 630 लीटर के बराबर होगा, ठीक है, आधा टंकी के बाद से, ठीक है। तो यहाँ पे हम टोटल वॉल्यूम पता कर लेंगे।
कितना पानी या कितना उसका आयतन बढ़ा, वॉल्यूम ऑफ वाटर रेज्ड, यानी जितना पानी का लेवल जो बढ़ा है उस टोटल पानी का वॉल्यूम या आयतन। तो कितना होगा, लंबाई जरब चौड़ाई जरब ऊंचाई। लंबाई हो गया 21 डेसीमीटर, चौड़ाई हो गया 15 डेसीमीटर और ऊंचाई या डेप्थ गहराई वो एक्स डेसीमीटर है। इतना क्यूबिक डेसीमीटर हो जाएगा वॉल्यूम है, इसलिए अब ये तीनों को इंटू करेंगे। क्यूबिक डेसीमीटर मतलब इसको इंटू नहीं करेंगे, इसी तरह छोड़ देते हैं, इंटू एक्स, इतना क्यूबिक डेसीमीटर मतलब लीटर। ठीक है, तो ये टोटल पानी ही 630 लीटर के बराबर है, तो दिस इक्वल टू 630 लीटर। बाय द प्रॉब्लम या बाय द क्वेश्चन लिखें, इसलिए बाय द क्वेश्चन, प्रश्न अनुसार या सवाल के मुताबिक इक्कीस इंटू पंद्रह इंटू एक्स बराबर हो जाएगा 630। यहाँ से एक्स का वैल्यू हम निकाल लेंगे। एक्स इक्वल टू कितना होगा, इक्कीस इंटू पंद्रह या इंटू है, दाहिने तरफ जाएगा तो 630 के नीचे आ जाएगा, 630 बटा इक्कीस इंटू पंद्रह। यहाँ से काटेंगे, देखिए इक्कीस से तीन बार में तिरसठ कटता है, तो एक ही बार में अगर काटेंगे तो इक्कीस तिया तिरसठ और ये ज़ीरो लगा देंगे, तीस हो गया। पंद्रह से तीस दो बार में कटेगा, पंद्रह दूना तीस, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया टू। और ये क्या होगा, ये सभी डेसीमीटर में हमने माना था, तो एक्स जो होगा ये भी डेसीमीटर में होगा। ओके, यही हो गया आंसर, यानी उसका हाइट जो है पानी का हाइट वो दो डेसीमीटर तक बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, the length and breadth of a rectangular field of the village are 20 metre and 15 metre respectively. मतलब गांव का एक रेक्टेंगुलर फील्ड है, यानी मुस्ततिल नुमा या आयताकार एक मैदान है जिसका लंबाई 20 मीटर है और चौड़ाई 15 मीटर है। For construction of pillars in the four corners of that field, four cubic holes having length of 4 metre are dug out and the soils removed are dispersed on the remaining land. मतलब उस मैदान के चारों कोनों पर, फोर कॉर्नर, चार कोने पर चार क्यूबिक होल, यानी चार क्यूबिक, यानी क्यूब शक्ल के या घन आकृति के चार गड्ढे या होल खोदे गए मैदान के चारों कोने पर, ठीक है? और उनसे जो निकला टोटल मिट्टी डग आउट यानी खोदा गया, और और चारों गड्ढे से निकलने वाली जो टोटल मिट्टी है उसको उन गड्ढों को छोड़कर जो बाकी मैदान बचा उस मैदान पर उन उस मिट्टी को टोटल को लेबल करके बिछा दिया गया, ठीक है? जिसकी वजह से क्या होगा कि जब लेबल करके बिछा दिया जाएगा मिट्टी को तो मैदान का जो हाइट है वो थोड़ा बढ़ जाएगा, ऊंचा हो जाएगा। तो वही हमें पता करना है। Let us calculate and write the height of the surfaces of the field that is increased by. तो इससे मैदान के जो ऊंचाई जितना उसका हाइट बढ़ गया है वो हमें पता करना है। तो देखिए इस तरह का एक मैदान है जो रेक्टेंगुलर या आयताकार शेप का है। इसका लंबाई 20 मीटर है, चौड़ाई 15 मीटर है। इसी मैदान के चारों कोने पर, यहाँ पर एक कोना पे, यहाँ पे एक कोने पे, इन चारों कोने पर चार क्यूबिकल यानी घन आकृति के या क्यूबिकल क्यूब शेप के चार गड्ढे खोदे गए हैं, ठीक है। और उनका जो एक साइड है, लंबाई है वो चार मीटर है, जैसे ये भी चार मीटर है, ये भी चार मीटर है, इसी तरह ये सब है, ठीक है। यहाँ भी चार, ये चार मीटर है। और गहराई भी इसके अंदर जो गहरा होगा गहराई भी चार मीटर है, ठीक है। इस तरह चार तरफ खोदे गए और इनसे जो मिट्टी निकला है उस मिट्टी को इस बाकी हिस्से पर फैला दिया गया। तो बाकी हिस्सा कौन सा है? ये वाला हिस्सा है। ये टोटल अगर हम देखेंगे, ये टोटल बाकी हिस्सा ये होगा, ठीक है। यानी इन चारों गड्ढों को छोड़कर जो बाकी हिस्सा बचेगा, क्योंकि ये तो गड्ढे हैं, यहाँ पे तो मिट्टी निकाला गया है इससे और डाला गया है इस जगह पर, ठीक है। तो मिट्टी डालने से इस टोटल जगह का हाइट कितना बढ़ेगा, तो हम मान लेंगे इसका हाइट जो है वो एक्स मीटर बढ़ जाता है। तो सबसे पहले तो हम ये करेंगे कि चारों गड्ढों से कितना मिट्टी निकाला गया पहले हम वो पता कर लें, यानी मिट्टी का टोटल वॉल्यूम या आयतन पता कर लेंगे। पहले तो एक गड्ढे से कितना मिट्टी निकाला जा रहा है ये पहले पता कर लें। इसलिए हम लिखेंगे volume of soil removed from one cubic hole.
यानी एक गड्ढे से निकाली गई मिट्टी, रिमूव यानी निकाल लेना, ठीक है ना। तो एक गड्ढे से निकाली गई मिट्टी का वॉल्यूम या आयतन, तो ये क्या है, क्यूब है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों इसका सेम है, तो उसका वॉल्यूम कितना होगा, वॉल्यूम उसका साइड का होल क्यू होल क्यूब होगा, या भुजा का होल क्यूब है तो ये हो जाएगा चार का होल क्यूब, इतना क्यूबिक मीटर, ये मीटर में दिया हुआ था। तो ये एक गड्ढे से इतना मिट्टी निकाला गया, तो चार गड्ढों से कितना निकाला जाएगा, तो इसको चार से इंटू कर देंगे तो चारों गड्ढे का टोटल मिट्टी या वॉल्यूम पता चल जाएगा, मिट्टी का वॉल्यूम या आयतन। इसलिए volume of soil removed from four cubic holes, यानी चार गड्ढों से निकाले गई मिट्टी का वॉल्यूम या आयतन, ये हो जाएगा फोर इंटू चार का होल क्यूब, ठीक है। इसको आप देख लिए कितना होगा, ये हो जाएगा चार, ये चार का होल क्यूब कितना होता है, चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, तो चार इंटू चौंसठ इसको इंटू करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ छप्पन क्यूबिक मीटर। यानी चारों गड्ढे से टोटल दो सौ छप्पन क्यूबिक मीटर मिट्टी निकाला गया। अब दो सौ छप्पन क्यूबिक मीटर मिट्टी को ही तो इस जगह में फैलाया गया, तो इस जगह में फैलाने से इसका हाइट जो है ये ज़मीन से लेवल इसका बढ़ जाएगा थोड़ा, ठीक है। तो इसका तो पहले हमको इसका एरिया पता करना पड़ेगा, माने इस टाइप के ज़मीन का, इस तरह का टाइप का जो ज़मीन है, इस तरह का टाइप का जो ज़मीन बन रहा है, इसका पहले हमें एरिया पता करना होगा और इसको हम हाइट से इंटू कर देंगे तो टोटल इसका वॉल्यूम आएगा, ठीक है। पहले तो इसका हम एरिया कैसे पता करेंगे, पहले तो इसका एरिया या क्षेत्रफल हम पता कर लें। तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, पहले ये देखें, एरिया या क्षेत्रफल, area of the rectangular field, यानी रेक्टेंगुलर मैदान या आयताकार मैदान का एरिया कितना होगा, लंबाई जरब चौड़ाई होगा। लंबाई है बीस मीटर इंटू चौड़ाई है पंद्रह मीटर, इतना हो जाएगा स्क्वायर मीटर, ठीक है। ये हो गया टोटल इसका एरिया। इसके बाद हम एक होल का एरिया पता करेंगे, यानी ये सिर्फ ऊपर वाला, ठीक है, एक क्यूबिक होल का एरिया पता करेंगे, या एक साथ हम चार होल का भी पता कर सकते हैं, तो चार होल का ही हम पता कर लेते, ठीक है। Area of four क्यूबिक होल्स, यानी चार क्यूबिक होल या घन आकृति के चार गड्ढों का एरिया। ठीक है, ये एरिया पे ध्यान दीजिएगा, वॉल्यूम नहीं, एरिया यानी क्षेत्रफल या रकबा। तो एरिया में क्या होता है, सिर्फ ऊपर का लंबाई जरब चौड़ाई, लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। तो लंबाई भी चार है, चौड़ाई भी चार है। ठीक है, तो लंबाई जरब चौड़ाई कितना हो जाएगा, एरिया ऊपर का ये हो जाएगा चार इंटू चार यानी चार का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, चार का स्क्वायर ये हो जाएगा एक होल का एरिया। ठीक है, ऊपर का एरिया। और ऐसे कितने होल है, चार होल है, तो चार से इंटू कर देंगे तो चार क्यूबिक होल का एरिया आ जाएगा इतना। ये बराबर कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह इंटू चार चौंसठ, चौंसठ स्क्वायर मीटर। यानी ये जो आप देख रहे हैं सादा खाली खाली, ये चारों का एरिया मिलाकर कितना हो गया, चौंसठ। अब इस टोटल से ये, ये टोटल जो है ये है इतना, बीस इंटू पंद्रह, इसको इंटू कर लेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ, पंद्रह दूना तीस और ज़ीरो, तीन सौ स्क्वायर मीटर। ठीक है, टोटल कितना है ये पूरा, जिसमें चारों गड्ढे भी उसके साथ है ऐड, तो ये टोटल का एरिया हो रहा है तीन सौ स्क्वायर मीटर। उसमें से इन चारों का एरिया को अगर हम माइनस कर दें, हटा दें, ये चारों का एरिया है चौंसठ, तो तीन सौ टोटल है, ये चारों का है चौंसठ, तीन सौ से चौंसठ को अगर हम हटा देंगे तो ये बाकी जो है, जो ये वाला, इसका ये टोटल एरिया आ जाएगा। तीन सौ से हमको चौंसठ को माइनस करना होगा, यानी ये चारों कोने। तो area of the rectangular field excluding, excluding यानी हटाकर, एक्सक्लूडिंग द फोर होल्स, यानी चारों गड्ढों को हटाकर बाकी जो मैदान बचा रेक्टेंगुलर फील्ड, उसका एरिया या क्षेत्रफल, ये कितना हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा तीन सौ माइनस चौंसठ, इतना स्क्वायर मीटर बराबर ये हो जाएगा। तीन सौ से चौंसठ घटाएंगे कितना हो जाएगा, दो सौ छत्तीस स्क्वायर मीटर। ठीक है, तो इसका एरिया कितना हो गया, दो सौ छत्तीस स्क्वायर मीटर। और ये टोटल एरिया में ही हाइट से बस इसको इंटू कर देंगे हम, तो इसका टोटल वॉल्यूम आ जाएगा जो दो सौ छप्पन के बराबर होगा। ओके, तो हम इसका हाइट कितना मान लेंगे, जो हाइट बढ़ा वो एक्स मीटर मान लेंगे, उसको इंटू करेंगे दो सौ छत्तीस से, वो बराबर हो जाएगा दो सौ छप्पन के।
ठीक है, तो हमने मान लिया let height of the field raised, यानी जो मैदान है उसका हाइट एक्स मीटर मान लीजिए मिट्टी डालने के बाद वो ऊंचा हो गया। तो volume of the raised surface यानी मैदान का टोटल जो है वॉल्यूम वो कितना ऊंचा, कितना बड़ा है, वॉल्यूम उसका टोटल कितना है ना, टोटल मैदान का जो एरिया है वो जो एरिया है टोटल जिस मैंने इस तरह से करके दिखाया था आपको, ठीक है, इस तरह का टोटल मैदान का एरिया से हाइट को इंटू कर देना है। टोटल मैदान का एरिया हमारा निकला था 236 और इसको इंटू कर देंगे अगर हम हाइट के साथ एक्स के साथ तो इतना क्यूबिक मीटर ये टोटल मैदान का वॉल्यूम होगा मिट्टी डालने के बाद, और यही जो है 256 के साथ बराबर हो जाएगा। इसलिए बाय द प्रॉब्लम दो सौ छत्तीस इंटू एक्स इक्वल टू हो जाएगा दो सौ छप्पन, और यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना होगा, एक्स इक्वल टू दो सौ छप्पन बटा ये दो सौ छत्तीस नीचे आ जाएगा। इसको हम काटेंगे तो चार के पहाड़ा से काटें तो चार छः चौबीस, एक गया सोलह, चार चौके सोलह, और ये हो जाएगा चार पचे बीस, तीन बचेगा छत्तीस, चार नवा छत्तीस, तो ये आ गया चौंसठ बटा उनसठ। चौंसठ को उनसठ से तकसीम करेंगे, भाग करेंगे, कितना होगा उनसठ एकम उनसठ और बचेगा पाँच, पाँच ऊपर में और नीचे हो जाएगा फिफ्टी नाइन, उनसठ। तो एक सही पाँच बटा नौ मीटर ये एक्स का वैल्यू होगा। ओके, यानी मैदान का जो हाइट है वो एक सही पाँच बटा नौ मीटर ये बढ़ेगा। इसलिए एक मतलब एक सेंटेंस और लिख सकते हैं आप, इसलिए हाइट रेज्ड यानी कितना हाइट बढ़ा, बढ़ा हुआ हाइट एक सही पाँच बटा फिफ्टी नाइन मीटर, ये हो जाएगा answer. Question number 19, for elevating 6.5 decimetre of a low land with length of 48 meter and breadth of 31.5 meter, it is decided that the soil will be collected by scooping a hole in a nearby land with length of 27 meter and breadth of 18.2 meter. मतलब फॉर एलिवेटिंग यानी ऊंचा करने के लिए, एक नीची ज़मीन है, लो लैंड है, नीचे ज़मीन है, उसको 6.5 डेसीमीटर ऊंचा करने के लिए, ठीक है, यानी इतना हाइट बढ़ाने के लिए। और उस नीचे ज़मीन का लंबाई 48 मीटर है, चौड़ाई 31.5 मीटर है, और उसको कितना ऊंचा करना है, 6.5 डेसीमीटर तक ऊंचा करना है।
इतना ऊंचा करने के लिए ये डिसाइड किया गया कि जो मिट्टी है वो सामने से एक किसी सामने जगह से एक होल यानी गड्ढा खोद कर वहाँ से मिट्टी निकाल कर उस नीचे ज़मीन में डालकर उस नीचे ज़मीन को ऊंचा किया जाएगा, 6.5 डेसीमीटर तक ऊंचा किया जाएगा, ठीक है। तो सामने किसी जगह एक गड्ढा खोद कर वहाँ से मिट्टी निकालना है। सामने जिस जगह से गड्ढा खोदना है उस जगह का लंबाई 27 मीटर है और चौड़ाई 18.2 मीटर है, ठीक है। तो जिस जगह से मिट्टी खोद के निकाला जा रहा है, कहा जा रहा है कि कितना गहराई तक वहाँ मिट्टी खोदना पड़ेगा। Let us calculate the depth of the hole in metre, metre में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका कॉन्सेप्ट ये है कि जिस जगह से मिट्टी खोदेंगे उसका लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है, उसका सिर्फ हम डेप्थ यानी गहराई को हम एक्स मीटर मान लेंगे। तो लंबाई चौड़ाई और गहराई इन तीनों को इंटू करेंगे तो उस जगह का मिट्टी का टोटल वॉल्यूम या आयतन हमें पता चल जाएगा। और उसी मिट्टी को हम इस्तेमाल कर रहे हैं कहाँ, नीचे ज़मीन को ऊंचा करने के लिए। तो नीचे ज़मीन में भी कितना वॉल्यूम हो रहा, उसका लंबाई चौड़ाई ऊंचाई उन तीनों को इंटू करेंगे तो वो वॉल्यूम जितना है और ये ये ज़मीन जहाँ से मिट्टी खोदा गया दोनों का वॉल्यूम सेम होगा, क्योंकि यहाँ का मिट्टी को ही उठाकर उस जगह में डाला जा रहा है। तो यहाँ से जितना मिट्टी उठा उतना ही मिट्टी वहाँ पर डाला गया। तो दोनों जगह मिट्टी का जो परिमाण या दोनों का जो मिकदार है क्वांटिटी वो तो बिल्कुल सेम है, यानी वॉल्यूम दोनों का सेम होगा, ठीक है। यहाँ से हमें एक्स का वैल्यू इजीली पता हो जाएगा। तो हम क्या मान लेंगे, जो होल है यानी जिस जगह से मिट्टी को निकाला जा रहा है खोद के, उसका हम गहराई को एक्स मीटर मान लेंगे, ठीक है। और वहाँ से टोटल कितना मिट्टी निकाला जा रहा है उसका वॉल्यूम निकालेंगे हम, ठीक है। इसलिए इसलिए volume of the soil removed from near by hole, यानी सामने का जो गड्ढा, सामने जो गड्ढा खोदा जा रहा है नियर बाय होल, वहाँ से कितना मिट्टी निकाला जा रहा है उसका टोटल वॉल्यूम आयतन कितना होगा। तो ये हो जाएगा लंबाई जरब चौड़ाई जरब ऊंचाई। लंबाई होल का दिया हुआ है क्वेश्चन में 27 मीटर इंटू चौड़ाई दिया हुआ है 18.2 मीटर और गहराई हमने एक्स मान लिया एक्स मीटर। तो ये तीनों इंटू करने से इतना वॉल्यूम होगा, आयतन इतना क्यूबिक मीटर। अब इसी मिट्टी को इस्तेमाल करके सामने का जो ज़मीन है, नीचे ज़मीन है यानी निचला ज़मीन है, उसको ऊंचा किया गया, उसका वॉल्यूम निकाल लेंगे हम। टोटल वहाँ पे जो मिट्टी डाला गया उसका वॉल्यूम अगेन, यानी फिर Volume of the land elevated, यानी जिस लो लैंड यहाँ पे लिखेंगे, यानी जिस नीचे ज़मीन को ऊंचा किया गया उसका टोटल वॉल्यूम या आयतन। ये कितना होगा, उसका लंबाई दिया हुआ था इकतीस पॉइंट, लंबाई दिया हुआ था अड़तालीस मीटर, सॉरी अड़तालीस मीटर, चौड़ाई दिया हुआ है इकतीस पॉइंट पाँच मीटर और उसको ऊंचा किया गया सिक्स पॉइंट पाँच डेसीमीटर। तो सिक्स पॉइंट पाँच डेसीमीटर जो है उसको हमको मीटर बना लेना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों मीटर में पहले ही से है। तो मुझे यहाँ पे कर लेना चाहिए था सिक्स पॉइंट पाँच यहाँ पे कर लेते हैं, सिक्स पॉइंट पाँच डेसीमीटर बराबर होगा। डेसीमीटर को मीटर बनाना है तो हमें एक सौ से ये दस से डिवाइड करना पड़ेगा, तो इसको हम दस से डिवाइड करेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव को हम दस से डिवाइड करेंगे तो ये मीटर बन जाएगा। तो दस से डिवाइड करने का मतलब ये हो रहा है, अब चाहे तो ऐसे ही लिख दें तो ये हो जाएगा six point five by ten, इतना मीटर बन गया। तो टोटल इतना वॉल्यूम हो जाएगा, इतना क्यूबिक मीटर। तो ये वॉल्यूम जो मिट्टी निकाला गया ये वॉल्यूम और जो जिस ज़मीन का ऊंचा किया गया इसका ये टोटल वॉल्यूम, ये दोनों आपस में बराबर होगा, ठीक है। तो according to question, according to question ये बराबर ये सत्ताईस इंटू अठारह पॉइंट टू इंटू एक्स बराबर हो जाएगा अड़तालीस इंटू इकतीस पॉइंट पाँच into six point five by ten. यहाँ से हम एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखिए एक्स इक्वल टू हो जाएगा कितना, ये जो इंटू है एक्स के साथ ये दोनों जाएगा इसके नीचे आ जाएगा, यानी दस के साथ नीचे आ जाएगा। तो कितना हो जाएगा अड़तालीस इंटू इकतीस पॉइंट पाँच इंटू सिक्स पॉइंट फाइव है और नीचे में यहाँ पे दस है और इसके साथ इंटू हो जाएगा, ये दोनों नीचे आ जाएगा सत्ताईस इंटू अठारह पॉइंट टू। अब यहाँ से हम ऊपर नीचे कैंसिल करेंगे तो देखिए कितना होगा। देखिए यहाँ भी पॉइंट के बाद एक नंबर है दाहिने तरफ, यहाँ भी पॉइंट के बाद एक नंबर दाहिने तरफ, तो ये पॉइंट पॉइंट हट जाएगा क्योंकि इसको हटाएंगे नीचे दस आएगा, इसको हटाएंगे ऊपर दस आएगा, वो दोनों कट जाएगा। उसका मतलब ये होता है जब पॉइंट के बाद दाहिने तरफ एक नंबर, पॉइंट के बाद दाहिने तरफ एक नंबर, यानी सेम सेम नंबर है तो फिर आप उसको हटा सकते हैं। उसके बाद यहाँ से देखिए कितना होगा, बाकी को आप काटे, इसको अगर हटाएंगे पॉइंट को तो नीचे आ जाएगा दस, क्योंकि दाहिने तरफ एक नंबर है, तो ये हो गया तीन सौ पंद्रह। यहाँ से देखिए कितना होगा, चले हम जो आसान लगे उसी से काट ले, पाँच से पहले काट ले, पाँच से तेरह पच्चे पैंसठ होता है, पाँच से काटेंगे पाँच दूना दस होगा, ठीक है। उसके बाद इस तरफ देखिए कटेगा, ये तीन से काट ले, तीन नवा सत्ताईस, तीन से काटेंगे तो तीन एकम तीन, एक गया अठारह, तीन छक अठारह। और क्या कटेगा देखें, ये कट सकता है, ये दो से सोलह कट जाएगा, दो अट्ठे सोलह, आठ और ये दस कटेगा, दो चौके आठ, दो पच्चे दस। फिर पाँच से देखिए ये कटेगा क्योंकि लास्ट में फाइव है, पाँच से काट ले, पाँच छक तीस, एक गया पंद्रह, पाँच दिया पंद्रह, ठीक है। तिरसठ आ गया, नौ से तिरसठ कटेगा, नौ सत्ते तिरसठ। उसके बाद देखिए या तो ये सात से कटेगा या तो तेरह से कटेगा, अच्छा चार से भी कटेगा, देखिए चार से काटेंगे तो कट जाएगा, दो से, दो दूना चार, यहाँ पे कटेगा दो नवा अठारह, दो एक कम दो, इक्यानवे हो गया। तेरह से इक्यानवे कटता है, तेरह सत्ते इक्यानवे, और ये सात सात भी कट जाएगा। बहुत सारा काटना पड़ा, आप चाहे तो स्पीडली काट सकते हैं, अगर आप अपने हिसाब से भी काटेंगे तो। नीचे सब कट गया, ऊपर में सिर्फ ये दो बच रहा है यहाँ पे, यानी एक्स इक्वल टू दो और ये मीटर में होगा, ठीक है, इतना मीटर आंसर होगा। यानी जो ज़मीन है, निचली ज़मीन है, उसका हाइट दो मीटर तक ये बढ़ेगा, ठीक है। इसलिए डेप्थ रेज्ड यानी बढ़ी हुई गहराई दो मीटर है, यहाँ भी आंसर लिख सकते हैं, ओके।